बरमूडा ट्राएंगल का रहस्य आज तक किसी ने भी सुलझा नहीं पाया। आखिर क्या है इनके अनसुलझे रहस्य? हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जिज्ञास और स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल knowledge pillar में। फ्लोरिडा में तब दोपहर के दो बजकर दस मिनट हुए थे जब पांच अमेरिकी टॉरपीडो बम्बर्स को ने नेवी एयरबेस से उड़ान भरी थी। फ्लाइट नाइनटीन के नाम से चर्चित पांचों लड़ाकू विमान तीन घंटे के रूटीन मिशन के लिए निकले हुए थे। इन विमानों पर यू एस नेवी के चौदह प्रशिक्षित जवान भी सवार थे। काफिले को एक सौ बीस मील पूर्व दिशा में और फिर तिहत्तर मील उत्तर की दिशा में जाना था और फिर वापस एक सौ बीस मील पीछे फ्लोरिडा लौट कर आना था। फ्लाइट नाइनटीन को लीड कर रहा स्क्वाड्रन पिछले छह महीने से बरमूडा त्रिकोण के ऊपर उड़ान भरने का अभ्यास कर रहा था। यू एस नेवी के अफसर उसकी काबिलियत को लेकर बेफिक्र थे, लेकिन इस उड़ान के करीब दो घंटे बाद एयरबेस तक पहुंची उसकी आवाज़ सुनकर सभी के होश उड़ गए। उसने कहा, मेरे कंपास ने काम करना बंद कर दिया है और बैकअप कंपास भी फेल हो चुका है। मुझे नहीं पता इस वक्त मैं कहाँ हूँ। सामने हरा हरा पानी नजर आ रहा है और कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। मुझे नहीं पता मैं कहाँ जा रहा हूँ। इस वक्त बरमूडा त्रिकोण के ऊपर से दूसरे विमान के पायलट्स ने भी कुछ वैसी ही दिक्कत महसूस की थी, लेकिन किसी का भी फ्लाइट नाइनटीन जैसा असर नहीं हुआ। फ्लाइट नाइनटीन का जमीन से पूरी तरह से संपर्क टूट गया। एयरबेस पर रेडियो फ्रिक्वेंसी के जरिए लापता टॉरपीडो की तलाश शुरू कर दी गई। इस तलाश के करीब दो घंटे बाद शाम छह बजकर बीस मिनट पर सिर्फ एक संदेश सुना जा सका। टीम लीडर स्क्वाड्रन अपने टीम को आदेश दे रहा था, विमान में ईंधन खत्म हो चुका है और पूरी टीम विमान से कूदने के लिए तैयार हो जाए। इस घटना से पूरे एयरबेस पर मौजूद अफसर सकते में आ गए, लेकिन इसके बाद जो भी कुछ हुआ वो और भी चौंकाने वाला था। यू एस नेवी ने रडार से पता लगाया तो टॉरपीडो विमान की लोकेशन बहामास और फ्लोरिडा के पूर्वी तट के बीच मिली। तब शाम के सात बजकर सत्ताईस मिनट हो रहे थे और इस यू एस नेवी ने तेरह क्रू मेंबर की सर्च टीम को मैरीन फ्लाइंग बोट से भेजने का फैसला किया। मैरीन फ्लाइंग बोट, जिसे आसमान में उड़ान भरने के साथ साथ समुद्र में भी तैरने की महारत हासिल थी। मैरीन के उड़ान भरने के तीन मिनट बाद कैप्टन एयरबेस को रिपोर्ट दी, सर्च मिशन जारी है, हमें आगे कोई अड़चन नजर नहीं आ रही है। लेकिन तीन मिनट के अंदर मैरीन से भी नेवल बेस का संपर्क टूट गया। महज चंद मिनटों में फ्लाइंग बोट का कैप्टन कहां पहुंच गया किसी को पता तक नहीं चला। बाद में फ्लोरिडा के करीब पहुंचे तेल के एक जहाज ने दावा किया कि सात बजकर पचास मिनट पर मैंने आसमान में एक धमाका देखा है, लेकिन उस धमाके के बाद विमान का कोई अवशेष नहीं मिल सका। पांचों विमान के साथ तलाश में निकला एक और फ्लाइंग बोट गायब हो गया। दूसरे विश्व युद्ध के बाद हुए इस रहस्यमयी घटना ने दुनिया भर के वैज्ञानिकों का ध्यान खींचा। फ्लाइंग नाइनटीन के चौदह क्रू मेंबर और मैरीन के तेरह क्रू मेंबर्स की तलाश के लिए अमेरिका ने सबसे बड़ा खोजी अभियान चलाया, लेकिन ना तो किसी जहाज का पता चल सका, ना ही जहाज पे सवार लोगों का शव मिल सका। महीनों बाद यू एस नेवी ने बिना किसी नतीजे पर पहुंचे सर्च को बंद कर दिया। छह एयरक्राफ्ट और उस पर सवार सत्ताईस लोग की तलाश बंद कर दी गई। यू एस मरीन ने आधिकारिक रूप से अपने रिपोर्ट में कहा, टॉरपीडो विमान और मैरीन फ्लाइंग बोट तूफानी मौसम के शिकार हो गए हैं और उनका कोई सुराग नहीं मिला। पांच टॉरपीडो यान कहाँ गए? चौदह क्रू मेंबर्स कहाँ चले गए? क्या टॉरपीडो तूफान में फंसा था तो फिर मैरीन क्यों डूब गया? विंसेंट एच कडीस की रिपोर्ट ने रहस्य का एक बड़ा संसार खोल दिया, लेकिन सवाल ये उठ रहा था कि क्या इसमें पहले भी समंदर के इस रहस्यमय हिस्से में कुछ और घटनाएं हुई थी? आखिर इस तिलस्मी आफत के शिकार और कौन-कौन बने थे? सन उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई इस घटना से इतिहास के दब चुके पन्नों को खोलने का एक नया अध्याय शुरू हुआ। टॉरपीडो विमान और मैरीन फ्लाइंग जेट के गायब होने के बाद बरमूडा में हुए एक के बाद एक हादसे चौंकाते रहे। उन्नीस सौ पचास में अमेरिका के जहाज थ्री एस सैंड यहाँ से गुजरा, लेकिन कहाँ गया कुछ पता नहीं चल पाया। उन्नीस सौ बावन में ब्रिटिश जहाज भी अटलांटिक में विलीन हो गया। तैंतीस लोग मारे गए, लेकिन किसी का भी शव बरामद नहीं हुआ। उन्नीस सौ बासठ में अमेरिकी सेना का के बी फिफ्टी टैंकर भी बरमूडा त्रिकोण में गुजरते वक्त अचानक से लापता हो गया। उन्नीस सौ बहत्तर में जर्मनी का एक जहाज त्रिकोण में घुसते ही डूब गया, जबकि इस जहाज का भार बीस हजार टन था। सिलसिला यहीं नहीं थमा। सत्रह साल पहले एक बार फिर बरमूडा के खौफ ने समंदर में अपनी मौजूदगी दर्ज करा दी। उन्नीस सौ संतानवे में भी जर्मनी का एक विमान बरमूडा त्रिकोण में घुसते ही खल गया, किसी को कुछ पता नहीं चल पाया। ये रहस्यमयी घटनाएं अटलांटिक महासागर के उस हिस्से में हो रही थी जहां आज भी हवाई और समुद्री यातायात बहुत ज़्यादा है। इस अथाह पानी को पार करके रोजाना हजारों जहाज अमेरिका, यूरोप, कैरेबियन द्वीप पहुंचते हैं। फ्लोरिडा, कैरेबियन द्वीपों, दक्षिण अमेरिका की तरह जाने वाले हवाई जहाज भी यहीं से गुजरते हैं। यही वजह है कि कोई भी इस रहस्य को मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। यकीन करना तब मुश्किल हो गया कि भारी ट्रैफिक के बीच जहाज गायब हो जाएंगे और किसी को नजर तक नहीं आएंगे। उन बदनसीब विमानों और जहाजों के साथ क्या हुआ, ये बताने के लिए कोई चश्मदीद तक नहीं बचा। बरमूडा के रहस्य को समझने के लिए अब हमें पाँच सौ बाईस साल पहले जाना पड़ेगा। तेरह सितंबर चौदह सौ बानवे ईस्वी, पाँच सौ से ज़्यादा साल बीत चुके हैं। पहली बार क्रिस्टोफर कोलंबस ने बरमूडा ट्राएंगल को पार किया था और क्रिस्टोफर कोलंबस को अपनी पहली ही यात्रा में बरमूडा ट्राएंगल संदिग्ध लगा था। कोलंबस ने अपनी डायरी में एक रहस्यमयी रोशनी दिखने का जिक्र भी किया और इसके दस दिन बाद क्रिस्टोफर कोलंबस ने लिखा, समुद्र शांत नजर आ रहा था और हमें स्पेन लौटने के लिए समुद्र में लहरों के उठने का इंतजार था। तभी समुद्र में भयानक लहरें उठने लगी। शांत मौसम में ऐसा होना मुमकिन नहीं है। मैंने जहाज के आगे एक आग का गोला भी गिरते देखा। आखिर क्या है बरमूडा का रहस्य? क्या कोई एलियंस है या फिर समंदर के भीतर कोई दूसरा समंदर है या कुछ और? अटलांटिक महासागर का एक हिस्सा ऐसा है जिस हिस्से में अथाह पानी है। पानी का रंग नीला है और इस पानी में हजारों टन के पानी के जहाज गायब हो जाते हैं। उस पानी के ऊपर उड़ते जंगी जहाज गायब हो जाते हैं। वैज्ञानिकों ने एक नई थ्योरी पर काम शुरू किया। क्या बरमूडा के हादसों के पीछे मीथेन हाइड्रेट है? केमिकल एक्सपर्ट का मानना है कि बरमूडा त्रिकोण में मीथेन हाइड्रेट नाम के केमिकल का अथाह भंडार है। समुद्र में बनने वाला ये हाइड्रेट जब अचानक से ही फटता है तो इसके आसपास की सभी चीज़ों को अपनी चपेट में ले सकता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक अगर मीथेन हाइड्रोजन के विस्फोट का क्षेत्र काफ़ी बड़ा हो जाता है तो ये बड़े से बड़े जहाज को भी डुबा सकता है। विस्फोट से डूबा हुआ जहाज हाइड्रोजन के तलछट के नीचे दबकर गायब हो जाता है। यही कारण है कि इस तरह के गायब हुए जहाज़ों का बाद में कोई नामो निशान तक नहीं मिला। मीथेन का विस्फोट आसमान में उड़ रहे जहाज को भी अपनी चपेट में ले सकता है। जब मीथेन बड़ी मात्रा में वायुमंडल में फैलती है तो उसके क्षेत्र में आने वाले हवाई जहाज के इंजन में मीथेन की सांद्रता की वजह से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती। इस वजह से विमान में चालक नियंत्रण खत्म हो जाता है और समुद्र में समा जाता है। इस सिलसिले में अमेरिकी भौगोलिक सर्वेक्षण विभाग यानी यू एस जी एस ने एक श्वेत पत्र भी जारी किया था। लेकिन रहस्य तब और गहरा हो गया जब यू एस जी एस की रिपोर्ट के बाद समुद्र के अंदर से गैस के बुलबुले निकलने का प्रमाण नहीं मिला और मीथेन के अनुकूल भंडार के दावे पर सवालिया निशान उठने लगे। कई वैज्ञानिकों ने कृत्रिम इलेक्ट्रॉनिक फॉग पैदा करके इस रहस्य से पर्दा उठाने की कोशिश की। वैज्ञानिकों की ये जांच बरमूडा ट्राएंगल के एकमात्र चश्मदीद ब्रूस जनरल के बयान पर आधारित थी। दावा किया जाता है कि बरमूडा त्रिकोण के रहस्य को ब्रूस जर्नल के सिवा कोई भी नहीं देखा था। वो तारीख थी चार दिसंबर और साल था उन्नीस सौ सत्तर। ब्रूस जर्नल बताते हैं, मैं बहामास से फ्लोरिडा के लिए छोटी विमान से निकला था। उड़ान के कुछ देर बाद ही मुझे समंदर से करीब पाँच सौ फीट ऊपर अजीब तरह के बादल दिखे। उस वक्त मेरा विमान एक हज़ार फीट प्रति मिनट की गति से ऊपर उड़ रहा था। अचानक ही विमान इन अजीब बादलों में फंस गया। दस मिनट के लिए मैं सब कुछ भूल चुका था। जब मुझे होश आया तो मेरा विमान ग्यारह हज़ार पाँच सौ फीट ऊपर पहुंच चुका था। आसमान साफ था, लेकिन मुझे बचने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। तभी फिर रहस्यमयी बादलों ने घेर लिया। बादल रंग बदल रहे थे, तापमान बढ़ रहा था। मैं सोचने समझने के हालात में नहीं था, लेकिन ना जाने क्या सूझा, मैंने विमान को एक सौ पैंतीस डिग्री बाईं ओर घुमा दिया। देखते ही देखते एक बार फिर बादलों से बाहर था। पीछे मुड़कर देखा तो रहस्यमयी बादलों में यू आकार का एक रास्ता नजर आ रहा था, जो मेरी जिंदगी का रास्ता बन गया। बरमूडा के इस एकलौते चश्मदीद ने हादसे की जो स्केच बनाए उसे इलेक्ट्रॉनिक फॉग का नाम दिया गया। जर्नल ने इकतीस सालों की रिसर्च के बाद बताया कि यह इलेक्ट्रॉनिक फॉग था जिसके संपर्क में आने के बाद कोई भी धातु भस्म हो जाता है। क्या कुछ ऐसा ही हुआ होगा उस मनहूस फ्लाइट नाइनटीन के साथ, जब पांच टॉर्पीडो विमान भस्म हो गए? चश्मदीद की इस थ्योरी के बाद विमान एक बार फिर पाँच सौ साल पहले क्रिस्टोफर कोलंबस की उस डायरी की ओर लौटा जिसमें कोलंबस ने आसमान में रहस्यमयी रोशनी दिखने का जिक्र किया था। तो क्या ये रोशनी इलेक्ट्रॉनिक फॉग थी? लेकिन ये रहस्यमय कोहरा भी बरमूडा त्रिकोण के रहस्य को नहीं सुलझा पाया, क्योंकि खुद इलेक्ट्रॉनिक फॉग भी एक रहस्य है। कोई नहीं जानता कि इलेक्ट्रॉनिक फॉग क्यों बनता है, कैसे बनता है और बरमूडा त्रिकोण में ही क्यों बनता है। वैज्ञानिकों ने कृत्रिम तरीकों से इलेक्ट्रॉनिक फॉग बनाने की कोशिश भी की, लेकिन नाकाम रहे। करीब अस्सी साल के वैज्ञानिकों का रिसर्च पाँच सौ बाईस साल पहले दुनिया के सामने आए एक रहस्य से पर्दा नहीं उठा पाया।